तो दोस्तों देख सकते हो दोस्तों नमस्कार शबहों को देख सकते हो इस बिच्चा देने वाला है इसको अलग किये हैं और चुहा भी खोद खोद के मिट्टी जमा कर दिया है एक तरब बनाते जाते हैं ते एक तरब बिगड़ते जाता है कि इसको अलग रूम में रख दिये हैं लग अलग रूम में इधर खा लेन लेन खा रहा है अभी डाल दिया हूं अज निकलने नहीं सक रहा हूं थोड़ा सा उधर रिटा देख रहा होगा उसको जोड़े करना है थोड़ा थोड़ा एक एक थो रूम बनाया देंगे सब इसमें का सब बच्चा देने वाला है सब का सब बच्चा देने वाला है तो अलग-अलग रूम में डलना है तो इसमें थोड़ा सा पीचा जो देख रहे हैं उसमें अभी जोड़े करेंगे और इधर एक काटा काटा जो दिख रहा है उसको भी बता देते हैं बड़े काम का है सुहर सब का गल फुली होता है तो इसी का गाद को लगाते हैं इसका गाद को लगाना है जहें भी काड़ो उसका सफेद सफेद दोद निकलता है और असानी से लगा सकते हो जो पहली बार देख रहे तो मेरा चैनल को सस्क्राइब करे और लाइक कर दे और भी इसी तरह आपका वीडियो मिलते रहेगा थोड़ा थोड़ा बना रहा हूँ हर जखम यह जो इटा पड़ा है यहाँ पर जुड़े कर देंगे यहाँ देखके रूम हो जाएगा थेर इधर बच्चा सबको अलग किये हैं तो इसको भी थोड़ा सा रूम बनाएगा भी सही हो लगी सा है बाके देख सकते हो इस तिराव से बना दिये हैं ताकि किचड से बचे बहुत दिन किचड में था पहले तो बहुत सारा बच्चा भी दब के मार जाता था किचड में अभी इधार इसमें नौ बच्चा है और इधार देख सकते हो एक ठू चार ठू बच्चा है इधार इसका मा दबा के खा रहा है चबा के खा रहा है और उधर पच्चा सब अराम से सोया है इस तरफ से छोटा छोटा रूम बना देना है और इधर थोड़ा भी बाकी है इस तरफ थोड़ा थोड़ा करके कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा अरजेश्ट हो जा रहा है कब फुरसाद होगा जैसा लग रहा है जब तक जिन्दा रहोगे काम करते रहोगे काम खताम नहीं होगा सब कोई जानते हैं सब कोई समझ सकते हैं करना असान है कहना असान है करना मुश्कील है बालूम जानकारी के लिए कोई मुश्कील नहीं है जानकारी के लिए साब असान है और नहीं जानने वालों को दिक्कत होता है तो हम लोग तो समझ चुके हैं और दिक्कत को सामना करना पड़ता है कभी कभी सामना करना पड़ता है दिक्कत कभी कभी हो जाता है समस्या होता है आता है जाता है मेरे जो पूलिए बढ़ित